हेलो प्यारे बच्चों, चलिए स्टार्ट करते हैं Class 9th Number System के एग्जांपल्स। इस वीडियो में हम एग्जांपल नंबर 1 से लेके 10 करेंगे और सेकंड वीडियो में हम एग्जांपल नंबर 11 से 20 करेंगे। अब कुछ बच्चे क्या करते हैं बच्चों, एग्जाम्पल्स को स्किप कर देते हैं, छोड़ देते हैं कि ये करने की जरूरत नहीं है। बट जो एग्जामिनर होता है ना, जो आपके टीचर होते हैं, वो आपके फाइनल एग्जाम हो या मिड टर्म एग्जाम हो, वहां पे एग्जाम्पल से क्वेश्चन उठा के रख देते हैं और आप कंफ्यूज हो जाते हो कि ये क्वेश्चन कहां से आ गया। तो एग्जाम्पल मोस्ट इंपोर्टेंट है, सभी चैप्टर्स के मैं करवाऊंगा और सभी के आपको अच्छे से करने हैं, ठीक है। सबसे पहले चलते हैं एग्जाम्पल नंबर 1 पे। क्या है, are the following statements true और false, give reason for your answer. हमें यहाँ पे 3 स्टेटमेंट्स दे रखी हैं जिनको हमें चेक करना है कि कौन सी स्टेटमेंट हमारी ट्रू है और कौन सी हमारी फॉल्स है। साथ में आपको रीजन भी एक्सप्लेन करना है। तो सबसे पहली स्टेटमेंट क्या है, every whole number is a natural number, कि सारे के सारे होल नंबर नेचुरल नंबर होते हैं। अब होल नंबर कौन से होते हैं बच्चों, जिसमें जीरो आता है, जैसे 0 1 2 3 इस प्रकार के नंबर। और नेचुरल नंबर कहां से स्टार्ट होते हैं, 1 से, 1 2 3 4 अप टू इंफिनिटी। अब ये बताओ क्या ये सारे के सारे नंबर यहां पे प्रेजेंट हैं? नहीं है। यहां पे जीरो है, यहां पे जीरो नहीं है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या हो गई, फॉल्स। तो यहां पे लिख देंगे हम कि फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी क्या है, फॉल्स। होल नंबर में जीरो आती है, नेचुरल नंबर में जीरो नहीं आती है। सेकंड स्टेटमेंट पे चलते हैं बच्चों, क्या है, every integer is a rational number. क्या कहा है कि सारे के सारे जो इंटीजर है ना वो रेशनल नंबर होते हैं। अब इंटीजर कौन से होते हैं, plus minus one, plus minus two, plus minus three, इस प्रकार से। और रेशनल नंबर कौन से होते हैं बच्चों, जिनको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं। अब सिंपल सी बात हमें यह देखनी है कि हम सारे के सारे इंटीजर्स को पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते होंगे तो ये स्टेटमेंट ट्रू है, अदरवाइज नहीं है। तो देखिए भाई यहां पे मान लो हमने इंटीजर लिख दिया भाई plus minus one, plus minus two, plus minus three, इस प्रकार से ये इंटीजर हो गए। इनको मैं पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं। कोई भी नंबर उठा लो, जैसे मान लो मैंने 2 उठा लिया तो टू बाई वन लिख दिया, 3 उठा लिया थ्री बाई वन लिख दिया, माइनस का 4 उठा लिया माइनस फोर बाई वन लिख दिया। कोई भी मैं इंटीजर उठाऊंगा डिवाइड बाय 1 लिख दूंगा, ये किस फॉर्म में हो जाएगा हमारा, पी बाई क्यू की फॉर्म में। तो ये क्या बन जाएंगे, रेशनल नंबर। तो हम कह सकते हैं कि सारे के सारे इंटीजर्स हमारे रेशनल नंबर होते हैं। क्लियर बात, ठीक है। आगे आ जाओ भाई। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई हमारी, ट्रू हो गई बच्चों। थर्ड स्टेटमेंट क्या है, every rational number is an integer. अब उल्टा पूछ लिया उसने, क्या सारे के सारे रेशनल नंबर इंटीजर होते हैं? अब ये भी चेक कर लेते हैं भाई। कोई भी हमने इंटीजर ले लिया, मान लो टू बाई थ्री ले लिया। अब ये क्या है, पी बाई क्यू की फॉर्म में रेशनल नंबर तो है, बट क्या ये इंटीजर है? नहीं है। इंटीजर कौन से होते हैं, 0, plus minus one, plus minus two, plus minus three, इस प्रकार से। कभी भी टू बाई थ्री फ्रैक्शनल फॉर्म में हमारा इंटीजर नहीं होगा। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई हमारी, फॉल्स हो गई बच्चों।
समझ में आ गई ना कि सारे के सारे रैशनल नंबर कभी इंटीजर नहीं हो सकते, कुछ होंगे बट सारे नहीं होंगे। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू क्या दे रखा है, find five rational numbers between one and two. अब यहां पे क्या पूछ लिया बच्चों, वन और टू के बीच में फाइव रैशनल नंबर्स हमें फाइंड आउट करने हैं। अब कैसे करें, बड़ा सिंपल सा तरीका है। फाइव से बड़ा कोई भी नंबर सोच लो जो भी आपके दिल में हो। फाइव से बड़ा नंबर मान लिया हमने छह सोच लिया, सिक्स, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, इसको सिक्स से डिवाइड कर लेता हूं। अब इसको सिक्स से डिवाइड किया है तो सिक्स से ही इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तभी इस नंबर पे कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। तो क्या नंबर बन गया बच्चों हमारे पास, ये सिक्स वन जा six divide by six. Clear. Similarly हमें इस नंबर को भी क्या करना पड़ेगा, सिक्स से मल्टीप्लाई सिक्स से डिवाइड। सिक्स टू जा क्या हो गया, ट्वेल्व बाय सिक्स। तो इनके बीच के नंबर लिख दो, बड़ा आसान सा काम है। क्या हो जाएगा, सिक्स से आगे seven by six, eight by six, nine by six, ten by six, eleven by six. ये इनके बीच के रैशनल नंबर हो गए। बस आसान सा काम था। अब आप ये सोचोगे सर सिक्स ही क्यों लिया, सर मैं सेवन से ट्राई कर सकता हूं? बिल्कुल कर सकते हैं बच्चों। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। सेवन से भी समझा देता हूं। नंबर क्या था हमारे पास, वन और टू। मैंने क्या किया, सेवन से मल्टीप्लाई कर लिया, सेवन से डिवाइड कर लिया। सेम काम मैं दूसरे नंबर के साथ भी करूंगा, सेवन से मल्टीप्लाई सेवन से डिवाइड। ये मेरे पास क्या बन जाएगा, सेवन वन जा सेवन बाई सेवन, यहां पे क्या बन जाएगा, सेवन टू जा फोर्टीन बाई सेवन। अब इनके बीच के नंबर लिख दो, सेवन से आगे counting, eight by seven, nine by seven, ten by seven, eleven by seven, twelve by seven, thirteen by seven. ये हमारे पास छह नंबर बन गए, कोई भी पांच लिख देंगे। बस ये हो गए हमारे यहाँ पे इन दोनों के बीच में, वन और टू के बीच के रैशनल नंबर्स। क्लियर है? रट्टा नहीं लगाना है कुछ भी कि रट्टा मार लिया। हमें सिंपली वैल्यू दे रखी थी, पांच नंबर निकालने थे तो पांच से बड़ी कोई भी संख्या ले लो अपने मन में, उसी से मल्टीप्लाई डिवाइड करके इसको पहले क्या बना लिया, रैशनल नंबर, और इनके बीच के नंबर लिख दिए हमने। ठीक है, आगे चलें, चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, locate root two on the number line. अब भाई रूट वाली टर्म जो होती है ना, रूट टू हो, रूट थ्री हो, रूट फाइव हो, रूट सेवन हो, रूट इलेवन हो, कोई भी हो, उसको अगर आपको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है, सिंपल सी बात है, पाइथागोरस थ्योरम आपको आनी चाहिए। पाइथागोरस थ्योरम आती है तो कोई भी रूट की टर्म दे रखी हो, इजीली आप नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर दोगे। कैसे, चलो सीखेंगे। सबसे पहले बात देखो यहां पे पाइथागोरस थ्योरम होती क्या है बच्चों। ये हमारे पास क्या एक राइट एंगल ट्रायंगल है। राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर एक एंगल हमारा 90 डिग्री होगा और 90 डिग्री के सामने वाली जो साइड होती है वो हमारी हाइपोटेन्यूज होती है, जिसको हम कैपिटल एच से रिप्रेजेंट करते हैं। जो नीचे वाली साइड होगी ये हमारी बेस होगी, जिसको हम बी से रिप्रेजेंट करेंगे, और जो ये वर्टिकल साइड है इसको परपेंडिकुलर पी से रिप्रेजेंट किया जाता है।
ठीक है। अब इन तीनों के बीच में ना एक रिलेशन होता है कि जो h होता है ना हमारा, अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूं तो वो किसके इक्वल होता है, p square plus b square के। बस ये एक रिलेशन आपको याद रखना है, यही रिलेशन हमारा क्या कहलाता है भाई, पाइथागोरस थ्योरम कहलाता है। अब मुझे क्या चाहिए बच्चों, अंडर रूट टू चाहिए। क्या चाहिए है, अंडर रूट टू, मतलब h की वैल्यू मुझे अंडर रूट टू चाहिए रिप्रेजेंट करने के लिए, बस ये माइंड में रखो। अब अंडर रूट टू कैसे आएगा, ध्यान से देखो। अगर मैं p की वैल्यू वन ले लूं और b की वैल्यू भी वन ले लूं, वन का स्क्वायर वन का स्क्वायर, और इधर क्या आ जाएगा h स्क्वायर। तो h स्क्वायर इक्वल टू किसके आ गया बच्चों, वन का स्क्वायर वन, यहां भी वन का स्क्वायर वन, वन और वन कितना हो गया टू। तो h इज इक्वल टू क्या आ गया, स्क्वायर इधर जाएगा तो अंडर रूट टू बन गया ना h रूट टू के इक्वल। तो मैंने क्या लिया बच्चों, परपेंडिकुलर भी वन लिया और बेस भी मैंने वन लिया है। ये चीज समझ में आ गई। परपेंडिकुलर कितना लिया वन, बेस भी कितना लिया वन लिया है। बस अब आ जाओ रिप्रेजेंटेशन के ऊपर। ये हमने क्या कर ली बच्चों, एक नंबर लाइन बना ली। यहां पे, यहां पे हमने क्या कर लिया, जीरो मार्क कर लिया, ये हमने वन मार्क कर दिया, ये टू मार्क कर दिया, ये हमने थ्री मार्क कर दिया। ऐसी ही होती है हमारी नंबर लाइन। अब मैंने क्या कहा है, बेस जो है हमारा कितना होना चाहिए, वन यूनिट, परपेंडिकुलर भी क्या होना चाहिए, वन यूनिट, तभी हमारा रूट टू बनेगा। हमने क्या करना है, जीरो से लेके वन यूनिट तक ये मार्क लगा लिया भाई, यहां पे ये एक यूनिट हो गया हमारा, ये बेस वन यूनिट। अब परपेंडिकुलर कितना लेना है हमें, वन यूनिट ही लेना है। स्केल पे मार्किंग होती है वन टू थ्री फोर इस प्रकार से, तो हमें यहां पे स्केल रखना है और ये वन यूनिट हमने मार्क कर लेना है। ये हमारा 90 डिग्री एंगल बन गया, ठीक है। ये भी कितना हो गया, वन यूनिट। समझ में आ रही है बात? बेस हमने वन यूनिट ले लिया, परपेंडिकुलर हमने वन यूनिट ले लिया। अब करना क्या है, इस पॉइंट को इससे हमने ज्वाइन कर देना है। अब इसका नामकरण कर दो कोई भी, ये ए पॉइंट मान लिया, ये बी मान लिया, ये सी मान लिया, ये वन यूनिट है, ये भी वन यूनिट है, तो ये ए बी जो होगा वो कितना आ जाएगा, अंडर रूट टू आ जाएगा, जैसा कि मैंने वहां पे बताया था, ठीक है। अब कैसे करेंगे रिप्रेजेंट, ए के ऊपर कंपास रखेंगे बच्चों और बी तक खोल के, और इस बी को हम ऐसे ऐसे नीचे ले आएंगे डोटेड करके, तो जहां पे भी ये हमारा यहां पे मीट करेगा ना लाइन को, यही क्या होगा, अंडर रूट टू होगा। काम खत्म हो गया। समझ में आ गया, क्लियर है? वो पता चल गया परपेंडिकुलर और बेस कैसे लेने हैं हमें, अंडर रूट टू रिप्रेजेंट करना आ गया, ठीक है। अब ऐसे ही हमें क्या करना है, अंडर रूट थ्री को रिप्रेजेंट करना है। अंडर रूट थ्री को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे वो देखो। अब हमें अब रूट थ्री को रिप्रेजेंट करना है बच्चों। क्या है relation, h square is equal to किसके होता है, p square plus base square, ये होता है। अब यहां पे क्या करना पड़ेगा भाई, हमें h की वैल्यू क्या चाहिए, अंडर रूट थ्री।
क्या करूंगा मैं, h square equal to perpendicular, ध्यान से देखना क्या कहा है मैंने, परपेंडिकुलर लूंगा वन यूनिट, वन का स्क्वायर, और बेस को ले लूंगा मैं अंडर रूट टू, इसका स्क्वायर। देखो क्या बनेगा, h square equal to one का स्क्वायर किया वन प्लस में स्क्वायर से रूट कट गया बच्चों, यहां पे क्या बच गया टू, तो h square is equal to किसके आ गया थ्री के, और h इज इक्वल टू क्या आ गया अंडर रूट थ्री। समझ में आया या नहीं आया? H की वैल्यू रूट थ्री कब मिलेगी, जब मुझे परपेंडिकुलर वन यूनिट हो और बेस हमारा क्या हो अंडर रूट टू हो, तब हम यहां पे अंडर रूट थ्री को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब बड़ा सा आसान सा तरीका है, सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा बच्चों, रूट टू को रिप्रेजेंट करना पड़ेगा अपनी नंबर लाइन पे, जैसा कि पिछले क्वेश्चन में किया है। तो कर लेते हैं भाई। यहां पे देखो हमने क्या किया, जीरो, ये वन, ये टू, ये थ्री। अब सबसे पहले हमें क्या करा कि भाई वन पे हमने यहां पे मार्किंग कर दी, बेस वन यूनिट ले लिया, इस पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया वन यूनिट का, इसको और इसको ओ पॉइंट को हमने ज्वाइन कर दिया, तो ये कितना बच गया, अंडर रूट टू बन गया मेरा। क्या बन गया ये, अंडर रूट टू, ठीक है। अब भाई हमें बेस अंडर रूट टू चाहिए, परपेंडिकुलर कितना चाहिए, वन चाहिए। अब ये हमारी जो लाइन है ना, देखो ये वाली लाइन, इसको डॉटेड फॉर्म में दिखा रहा हूं मैं, ये वाली लाइन, ये तो बेस हो गई, कितनी है अंडर रूट टू। अब मैं यहां पे क्या करूंगा, 90 डिग्री का एंगल बना लूंगा और एक यूनिट इस प्रकार से ड्रॉ कर लूंगा, ये हो गई, परपेंडिकुलर बना के वन यूनिट बना लिया। अब इस पॉइंट को और इसको ज्वाइन कर दूं मैं ऐसे, तो ये क्या लाइन आ गई मेरी, अंडर रूट थ्री की आ गई। ध्यान से देखो, ये वन यूनिट था, ये वन यूनिट था, वन यूनिट वन यूनिट से मेरा क्या बना, अंडर रूट टू बन गया बच्चों। अंडर रूट टू और एक यूनिट ये ले लिया मैंने, रूट टू और वन यूनिट क्या बना देगा मेरा, अंडर रूट थ्री बना देगा। अब रूट थ्री को नंबर लाइन पे लेके आना है तो ओ से लेके इस पॉइंट तक कंपास ओपन करेंगे और ऐसे लेके आ जाएंगे नीचे ऐसे, बस जहां पे भी ये मीट करेगा ये पॉइंट क्या हो जाएगा, अंडर रूट थ्री हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गया? ऐसे ही आपको होमवर्क दे रहा हूं, एक अंडर रूट सेवन को रिप्रेजेंट करके देखना है अपनी कॉपी के ऊपर, आपको पता लग जाएगा कि कैसे करना है। ठीक है, क्लियर? अगर कुछ डाउट हो ना इस चीज में तो आप मुझे बता देना, अलग से आपको कंपास और स्केल की हेल्प से मैं अलग से पेज पे भी करवा दूंगा। बाकी ओल्ड वीडियो जो करवा रखी है वहां से भी आप देख सकते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर क्या है, find the decimal expansion of ten by three, seven by eight and one by seven. इनकी डेसिमल एक्सपेंशन फाइंड आउट करनी है बच्चों, बड़े सिंपल है, ध्यान से देखो। फर्स्ट पार्ट में क्या कहा है, टेन बाय थ्री, इसका मतलब टेन को थ्री से डिवाइड करना है आपको। तो भाई करते हैं डिवाइड, थ्री से किया थ्री थ्री जा नाइन, रिमाइंडर क्या बच गया वन।
अब वन तो छोटा है थ्री से, तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहां पे एक जीरो लेके आनी पड़ेगी। डेसिमल लगाया है तो यहां भी डेसिमल आ गया। फिर थ्री थ्री जा नाइन, फिर वन बच गया, फिर एक जीरो उतार ली हमने, फिर थ्री थ्री जा नाइन, फिर वन बच गया। कितनी बार भी डिवाइड करते जाओ हर बार रिमाइंडर वन बचेगा और हमारी जो ये डेसिमल एक्सपेंशन है ना वो थ्री पॉइंट थ्री थ्री इस प्रकार से चलती चली जाएगी। ऐसे कितना भी डिवाइड करते चले जाओ। तो बस ये हमारी क्या आ गई, डेसिमल एक्सपेंशन आ गई। क्लियर बात है। आगे चलते हैं भाई सेकंड वाले पे। सेकंड वाले में क्या दे रखा है बच्चों, हमें हमें दे रखा है सेवन बाय एट, कि सेवन को एट से डिवाइड करना है। कर लेते हैं भाई यहां पे सेवन को एट से डिवाइड। अब सेवन छोटा है एट बड़ा है, तो सेवन तो एट से डिवाइड नहीं होगा, तो हमने क्या करना पड़ेगा, यहां पे डेसिमल लगा के जीरो ले लेना है, ऊपर भी डेसिमल स्टार्ट हो जाएगा। अब ये हो गया सेवेंटी, एट एट जा क्या हो जाएगा बच्चों सिक्सटी फोर, बचा कितना सिक्स, फिर एक जीरो उतार लेंगे, सिक्सटी हो गया। एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, अब कितना बचेगा फोर, फिर एक जीरो उतार लेंगे। एट फाइव जा फोर्टी, तो ये यहां पे क्या आ गया मेरे पास, रिमाइंडर कितना आ गया जीरो। जब भी रिमाइंडर जीरो आ जाए तो हमारी डेसिमल एक्सपेंशन क्या हो गई, कंप्लीट हो गई। तो यहां पे सेवन बाय एट की डेसिमल एक्सपेंशन क्या आ गई, जीरो पॉइंट एट सेवन फाइव, ये आंसर हो गया। क्लियर है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्या है, one by seven. One by seven की डेसिमल एक्सपेंशन निकालनी है, मेरे से पहले निकालने की ट्राई किया करो। वन को हमें क्या करना है भाई, सेवन से डिवाइड। वन छोटा है सेवन बड़ा है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे डेसिमल लगा के जीरो ले लेंगे, ऊपर भी जीरो पॉइंट स्टार्ट हो जाएगा। किस पे जाएगा, सेवन वन जा सेवन, रिमाइंडर बच गया थ्री, फिर एक जीरो लेके आएंगे। सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, रिमाइंडर कितना आ गया टू, फिर एक जीरो उतारेंगे नीचे। फिर सेवन टू जा फोर्टीन, कितना आ गया भाई सिक्स, फिर एक जीरो उतारेंगे। फिर किस पे जाएगा, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फिर कितना बच गया फोर, फिर एक जीरो उतार लेंगे। अब किस पे जाएगा, सेवन फाइव जा फोर्टी फाइव, सॉरी सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, रिमाइंडर क्या बच गया फाइव, फिर एक जीरो उतार लेंगे। फिर सेवन सेवन जा क्या हो जाएगा भाई फोर्टी नाइन, रिमाइंडर कितना बच गया वन। अब बच्चों ध्यान ये देना है, जब भी हमारा जो भी न्यूमरेटर हो ना वो रिमाइंडर एज इट इज आ जाए। अब देखो यहां पे न्यूमरेटर क्या है, वन है, तो यहां पे रिमाइंडर कितना आ गया, वन आ गया। बस यहीं पे छोड़ दो, इससे आगे अगर डिवीजन करोगे ना तो ये सारी की सारी डिजिट दोबारा से रिपीट होनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो यहां पे वन बाय सेवन की जो डेसिमल एक्सपेंशन आ गई हमारी, वन बाय सेवन की। क्या आ गई? Zero point one four two eight five seven. अब इसको अगर बार लगा के लिखना चाहो तो ये डिजिट्स दोबारा से रिपीट होंगी, इस पूरे के ऊपर बार लगा के भी छोड़ सकते हो, ये हमारी डेसिमल एक्सपेंशन हो जाएगी। क्लियर बात? आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है? Show that 3.142678 is a rational number. In other words express 3.142678 in the form of p by q, where p and q are integers and q not equal to 0. हमें बताना है कि जो गिवन नंबर है वो एक रैशनल नंबर है। अगर रैशनल नंबर है तो उसको p बाई क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट करो। बड़ा आसान है, ध्यान से देखो। गिवन नंबर क्या है बच्चों हमारे पास? 3.142678। ये क्या है? डेसिमल एक्सपेंशन है। अब डेसिमल को रिमूव करना क्या है? बड़ा इजी है, बड़ा सिंपल है, बड़ा हलवा है। क्या करेंगे यहाँ पे डेसिमल को हटाएंगे और डेसिमल के बाद जितनी भी डिजिट्स है ना उतनी जीरो नीचे उतार लेंगे। देखो कितने हैं, one two three four five six, six digits हैं, तो यहां पे हमने सिक्स जीरो लगा लेनी है, बस ये हो गया। तो फाइनल नंबर क्या आ गया मेरे पास? Three one four two six seven eight divide by one double zero double zero double zero. अब ये नंबर देखो बच्चों किस फॉर्म में है, ये हमारा नंबर p बाई क्यू की फॉर्म में, और ये नंबर क्या है हमारा? रैशनल नंबर। बस ऐसे लिखना है। क्लियर बात? रैशनल नंबर भी दिखा दिया हमने कि ये p बाई क्यू की फॉर्म में है, और यहां पे देखो ध्यान से p और q दोनों इंटीजर वैल्यू हैं और डिनोमिनेटर हमारा नॉट इक्वल टू जीरो भी है। एग्जाम्पल नंबर सेवन देखते हैं क्या है। Show that 0.333 equal to 0.3 का bar can be expressed in the form of p by q, where p and q are integers and q not equal to 0. अब ये क्वेश्चन ना मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, फाइनल एग्जाम हो या मिड टर्म एग्जाम हो बच्चों जरूर पूछा जाता है। अब इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सोल्व आउट करेंगे चलिए सीखते हैं। सबसे पहले देखो हमें नंबर क्या दे रखा है, 0.3333 इक्वल टू 0.3 का बार। अब इसका पहले मीनिंग समझेंगे। 0.333 बार बार दिखाई दे रहा है कि 3 की रिपीटेशन हो रही है, इसलिए उसने उसको क्या लिख दिया, 0.3 के ऊपर बार लगा के, मतलब एक डिजिट बार बार रिपीट हो रही है। सबसे पहला काम क्या करना है, हमें इस नंबर को किसी वेरिएबल के इक्वल मान लेना है, जो भी आपका दिल करे। हम इसको x के इक्वल मान लेते हैं, तो लिखेंगे क्या यहां पे, let x equal to 0.333 इस प्रकार से। इसको इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। पहला काम खत्म हो गया। अब बच्चों यहां पे ध्यान से देखो कितनी डिजिट रिपीट हो रही है, एक डिजिट रिपीट हो रही है। अगर एक डिजिट रिपीट हो रही हो तो हमें इसको क्या करना है, टेन से मल्टीप्लाई करना है। अगर दो डिजिट रिपीट हो रही हो गिवन नंबर में तो हंड्रेड से करना है। थ्री डिजिट्स रिपीट हो रही हो तो क्या करना है, थाउजेंड से करना है। क्लियर? अब यहां पे एक डिजिट रिपीट हो रही है तो लिख देंगे here one digit is repeating, digit is repeating, so multiply by 10। बस ये बात लिखनी जरूर है। 10 से मल्टीप्लाई करो, लेफ्ट साइड भी राइट साइड भी। 10 से मल्टीप्लाई करेंगे x की equal to 0.333 dot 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 multiply 10 कर दो भाई। 10 की x से मल्टीप्लाई की बच्चों 10x इक्वल टू, यहां पे 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, जो भी ये डेसिमल है ना बच्चों हमारा, एक प्लेस राइट साइड शिफ्ट हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा ये 3.333 इस प्रकार से। क्लियर? ये इक्वेशन नंबर क्या आ गई, 2 आ गई। बस इतना काम करना है हर एक क्वेश्चन में। फिर क्या करना है हमें, इक्वेशन 2 में से फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट कर लेना है। तो क्या लिखेंगे यहां पे, सब्ट्रैक्ट 1 फ्रॉम 2 कर दो भाई। सेकेंड इक्वेशन क्या है हमारी, 10x equal to 3.333 dot dot dot. First equation क्या है, x equal to 0.333 इस प्रकार से। क्या करना है, सब्ट्रैक्शन। अब यहां पे देखो बच्चों, 10x में से x गया तो कितना आ गया, 9x equal to, right side पे ध्यान दो क्या है, पॉइंट के बाद 3 3 3 3 3 इस प्रकार से, यहां भी जीरो के बाद क्या है 3 3 3 3 इस प्रकार से। अगर मैं 3 में से 3 3 में से 3 ऐसे सब्ट्रैक्ट करूंगा तो डेसिमल के बाद क्या आएंगी मेरी, सारी जीरो जाएंगी जितनी भी होंगी, और यहां पे क्या आएगी लेफ्ट साइड, 3 में से 0 गया 3 आएगा। क्लियर? अब इसको क्या लिख सकता हूं मैं, 9x इक्वल टू 3 और x इक्वल टू क्या आ गया 3 बाई 9, तो 3 वन जा 3, 3 3 जा 9, तो x इक्वल टू क्या आ गया 1 बाई 3। अब ध्यान से देखो ये p बाई क्यू की फॉर्म में आ गया या नहीं आ गया, आ गया। 1 और 3 इंटीजर भी है और यहां पे डिनोमिनेटर हमारा 0 के इक्वल भी नहीं है। क्लियर? ऐसे क्वेश्चन को सोल्व आउट करना है, है ना, बिल्कुल सिंपल। अगले वाले पे चलते हैं भाई, क्या है सेकंड क्वेश्चन, एग्जांपल नंबर 8 दे रखा है, शो दैट 1.272727, कितने डिजिट्स रिपीट हो रही है, 2 डिजिट्स रिपीट हो रही हैं, तो इसलिए उसने इक्वल टू क्या लिखा, 1.27 का bar. Can be expressed in the form of p by q, where p and q are integers and q not equal to 0. Simple सी बात है। सबसे पहले देखो हमें नंबर क्या दे रखा है, 1.272727 dot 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 equal to 1.27 का बार। अब बार देखो कितने डिजिट्स पे, 2 डिजिट पे, इसका मतलब 2727 बार बार रिपीट हो रहा है। ठीक है, इसी को किसी वेरिएबल के इक्वल मान लेते हैं हम। क्या लिखेंगे यहां पे, let X equal to 1.272727 dot dot dot, equation number first. Clear बच्चों? दूसरा काम क्या करना है, कितने डिजिट्स रिपीट हो रही है, 2 डिजिट, तो मल्टीप्लाई किससे करेंगे, 100 से। 1 डिजिट होती तो 10 से, 3 डिजिट्स होती तो 1000 से। अब यहां पे क्या करेंगे, हम लिखेंगे two digits are, two digits are repeating, repeating, so multiply, multiply by 100। देखो आगे क्या होता है भाई, 100 से x के मल्टीप्लाई करेंगे तो 100 मल्टीप्लाई x इक्वल टू, यहां पे करेंगे तो 1.272727, ये मत सोचना 3 बार लिखा हुआ है तो 3 बार ही लिखेंगे, और भी लिख लो अपनी मर्जी है भाई, डॉट डॉट डॉट, फिर मल्टीप्लाई 100। क्लियर? 100 की x से मल्टीप्लाई की, 100x इक्वल टू, अब भाई यहां पे कितने जीरो है, 2 जीरोस, तो डेसिमल जो है हमारा कितने प्लेस शिफ्ट हो जाएगा, 2 प्लेसेस शिफ्ट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा ये 127.272727 डॉट डॉट डॉट, इसको मानेंगे इक्वेशन नंबर 2। क्लियर यहां तक? फिर क्या करना है, इक्वेशन 2 में से फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट करना है, तो लिखेंगे यहां पे सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट 1 फ्रॉम 2 कर दो भाई। सबसे पहले देखो सेकंड इक्वेशन क्या है, 100x इक्वल टू 127.272727 डॉट डॉट डॉट, ये हो गई सेकंड इक्वेशन। फर्स्ट क्या है, x इक्वल टू 1.272727 डॉट डॉट डॉट, क्या करेंगे, माइनस 100x में से x गया तो बच्चों 99x इक्वल टू, अब इधर आ जाओ, 27 में से 27 गया 0 0 0 0 आता चला जाएगा, डेसिमल से उधर जितने भी डिजिट्स आएंगी क्या आएंगी, 0 आएंगी। तो यहां पे क्या लिख देंगे, डॉट लगा के 0 0 0 0 0। लिखने का कोई महत्व नहीं है बट लिख देते हैं, कहीं आप ये सोचो सर क्यों नहीं लिखी आपने। यहां पे आ जाओ, 127 में से 1 गया तो 126, तो क्या आ गया फाइनली 99x इक्वल टू 126। X इक्वल टू क्या आ गया 126 बाय 99। कैंसिल आउट हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, 9 से 9 से कैंसिल आउट हो रहा है, क्या आएगा यहां पे 9 वन जा 9, 36 हो गया, 9 फोर जा 36, और यहां पे क्या आ जाएगा 11। तो x इक्वल टू क्या आ गया भाई 14 बाय 11। दोनों क्या है p बाई क्यू की फॉर्म में, और दोनों इंटीजर्स भी है और डिनोमिनेटर हमारा नोट इक्वल टू 0 है, तो x इक्वल टू क्या आ गया हमारा 14 बाय 11, ये आंसर हो गया। ठीक है, तो हमने इस नंबर को p बाई क्यू की फॉर्म में राइट डाउन कर दिया। आसान है ना क्वेश्चन, समझ में आ गया कैसे करने हैं, बिल्कुल हलवा लग रहे होंगे अब तो। आगे चलते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, शो दैट 0.2353535, ध्यान से देखना क्या है, 0.2353535, रिपीट क्या हो रहा है, 35, टू डिजिट्स रिपीट हो रही है। तो यहां पे देखो इक्वल टू लिखा है 0.23535 के ऊपर बार, इसका मतलब 35 की रिपीटेशन है। इसको हमें p बाई क्यू की फॉर्म में लिखना है। तो भाई सेम स्टेप फॉलो करेंगे। सबसे पहले देखो नंबर क्या है हमारे पास, हमें नंबर दे रखा है 0.23535 35 dot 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 equal to किसके है, 0.235 का बार। क्लियर? पहले क्या करेंगे इसको, लेट x इक्वल टू जो भी नंबर है 0.235 35 35 dot dot dot, equation number first मान लेंगे। क्लियर हो गया पहला स्टेप। अब क्या करना है भाई, टू डिजिट रिपीट हो रही है तो मल्टीप्लाई किससे करेंगे बच्चों, 100 से। तो कर लेते हैं, यहां पे लिख देंगे भाई two digits, two digits are repeating, so multiply, multiply by 100। कर दो भाई 100 से multiply, 100 multiply x equal to यहां पे 0.2353535 dot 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 multiply 100। Clear है? अब यहां पे देखो 100 की x से मल्टीप्लाई 100x इक्वल टू, अब भाई यहां पे टू जीरोज हैं तो डेसिमल कितने प्लेस शिफ्ट होगा बच्चों, टू प्लेसेस। तो यहां से डेसिमल कहां भागेगा हमारा, राइट साइड टू प्लेस। तो क्या बन जाएगा 23 पॉइंट, यहां पे क्या बन गया भाई 5 3 5 3 5 3 5 ऐसे। ये इक्वेशन नंबर क्या आ गई, 2 आ गई। घबराना नहीं है कि ये कैसा नंबर आ गया, डरने की जरूरत नहीं है, हमें बस अपने स्टेप्स को फॉलो करना है। अब क्या करेंगे, 2 में से 1 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो यहां पे लिखेंगे सब्ट्रैक्ट 1 फ्रॉम 2। सबसे पहले सेकंड इक्वेशन लिखो भाई क्या है, ध्यान से लिखना है, hundred x equal to twenty three point twenty three point five three five three five three five ऐसे। ठीक है, आगे देखो भाई नेक्स्ट क्या है हमारी फर्स्ट इक्वेशन क्या है, x इक्वल टू जीरो पॉइंट क्या है two three five three five three five, क्लियर है भाई? माइनस करना है, कर देते हैं। हंड्रेड एक्स में से एक्स गया तो क्या आ गया? Ninety nine x equal to, इधर का माइनस ध्यान से करना है। अब फाइव में से फाइव गया जीरो, थ्री में से थ्री गया जीरो, फाइव में से फाइव गया जीरो, ऐसे जीरो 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 आता गया, थ्री में से थ्री गया जीरो, फाइव में से टू गया तो डेसिमल के बाद क्या आएगा? थ्री आएगा। दिख रहा है ना? ये चीज ध्यान देनी है। कहीं ये सोचो सर डेसिमल के बाद वाला तो हर एक क्वेश्चन में जीरो हो जाता है, कुछ क्वेश्चन में नहीं होगा। तो यहां पे क्या आ गया? फाइव में से टू गया थ्री, ट्वेंटी थ्री में से जीरो गया तो ट्वेंटी थ्री। अब यहां पे नाइनटी नाइन एक्स इक्वल टू क्या आ गया मेरे पास? ट्वेंटी थ्री पॉइंट थ्री। तो x इक्वल टू क्या आ गया यहां पे? Twenty three point three divide by ninety nine. Decimal को हटाएंगे तो अपॉन में एक जीरो आ जाएगी, तो x इक्वल टू क्या आ गया? Two three three divide by nine ninety, ये आंसर आ गया। बस कैंसिल आउट हो रहा है, नहीं हो रहा है तो छोड़ दो, कुछ भी आ जाए आंसर, हमें क्या करना है भाई, डरना नहीं है। बस p बाई क्यू की फॉर्म में आ गया, p और q दोनों इंटीजर हैं, डिनोमिनेटर हमारा जीरो नहीं आया, आपकी कंडीशन जो दे रखी थी वो सारी फुलफिल हो रही है, हमें क्या मतलब, कोई भी आंसर आए। ठीक है, समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है? Find an irrational number between one by seven and two by seven. One by seven और टू बाई सेवन के बीच में इरेशनल नंबर फाइंड आउट करना है। ये तो हमें रेशनल नंबर दे रखे हैं, तो भाई ध्यान से देखो, वन बाय सेवन और टू बाय सेवन, पहले हम क्या करेंगे बच्चों, इसकी डेसिमल एक्सपेंशन निकालेंगे, उसके बाद हम यहां पे इरेशनल नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे, ध्यान से देखो, वन को हमने सेवन से भाग करना है भाई, डिवाइड करना है। सेवन से डिवाइड करेंगे तो भाई नहीं जाएगा, पहले तो जीरो पे चला गया, डेसिमल आ गया, टेन हो गया, सेवन वन जा सेवन, रिमाइंडर आ गया थ्री, फिर एक जीरो, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फिर क्या बच गया टू, फिर एक जीरो, सेवन टू जा फोर्टीन, फिर यहां पे रिमाइंडर बच गया सिक्स, फिर एक जीरो, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फिर यहां पे रिमाइंडर बच गया फोर, फिर एक जीरो, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फिर यहां पे रिमाइंडर बच गया फाइव, फिर एक जीरो, फिर सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फिर रिमाइंडर बच गया वन, वन मिल गया भाई, जो न्यूमरेटर में है वही रिमाइंडर आते ही रुक जाओ, मतलब ये आ गई डेसिमल एक्सपेंशन किसकी, वन बाय सेवन की। ऐसे ही हम क्या करेंगे, टू बाय सेवन की निकाल लेते हैं बच्चों। हमें क्या करना है, टू को सेवन से डिवाइड, नहीं जाएगा तो जीरो पॉइंट सेवन टू जा फोर्टीन, रिमाइंडर बच गया सिक्स, एक जीरो और उतार ली, सिक्सटी हो गया, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फोर्टी हो गया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फिफ्टी हो गया, फिर एक जीरो, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फिर वन बच गया, फिर टेन हो गया हमारा, फिर सेवन वन जा सेवन, रिमाइंडर बच गया थ्री, यहाँ पे ले लो भाई थ्री, थर्टी हो गया, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, रिमाइंडर बच गया टू, न्यूमरेटर में भी टू था, रिमाइंडर टू आ गया, रुक जाओ भाई, इसकी भी डेसिमल एक्सपेंशन मिल गई। बस ध्यान से देखो, अब इन डेसिमल एक्सपेंशन को लिख लो, वन बाय सेवन से two by seven, one by seven की क्या आई थी zero point one four two eight five seven, two by seven की क्या आई है बच्चों zero point two eight five seven one four. ध्यान से देख लो भाई, ये आ गई इन दोनों की डेसिमल एक्सपेंशन। इनके बीच में हमें कोई भी एक इरेशनल नंबर फाइंड आउट करना है। इरेशनल नंबर क्या होता है, कौन सा होता है, नॉन रिकरिंग, जिसमें रिपीटिशन ना हो, एक जैसे डेसिमल के बाद रिपीटिशन ना हो और क्या हो, नॉन टर्मिनेटिंग हो। तो भाई कैसे बनाएंगे, ध्यान से देखो, देखो ध्यान से, पहले दो डिजिट पे ध्यान दो, क्या है 0.14, एक तरीके से ध्यान लगाऊं तो क्या हो गया 14, यहां पे 0.28 क्या है 28, ठीक है। तो मतलब 0.20 लूं तो इनके बीच में ही तो आएगा 20, 14 और 28 के बीच में। तो भाई मैंने ले लिया यहां पे 0.20, क्या ले लिया 0.20, पहले दो डिजिट ले ली। अब आपकी मर्जी है, कोई भी नंबर बना लो, फिर two double zero, two triple zero, two four times zero, dot dot dot, ऐसे बना दो, बन गया, हो गया क्या इरेशनल नंबर। और कुछ बनाना है, ये नहीं पसंद नहीं आया सर, जीरो पॉइंट फोर्टीन से आगे क्या हो सकता है वन फाइव, फिफ्टीन भी तो होता है, one five one, one five double one, one five triple one, ऐसे डॉट डॉट लगा दो, ये भी हमारा क्या हो गया इरेशनल हो गया। ये भी पसंद नहीं आया सर, एक और बना के दिखाओ। चलो भाई ट्वेंटी से आगे ले लो, ये तो ट्वेंटी एट तक है ना, जीरो पॉइंट टू फाइव ले लिया, फिर टू फाइव के बाद जीरो लगा लो, फिर two five double zero, two five triple zero, ऐसे ऐसे बना दो। जो भी आपका दिल कर रहा हो ना वो डिजिट एक बार लगाओ, फिर दो बार लगाओ, तीन बार लगाओ, ऐसे बना दो, ये हो गया इरेशनल नंबर। समझ में आ गया ना, क्लियर है? ऐसे करने एग्जाम्पल। कोई दिक्कत लगे कमेंट कीजिए, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। क्लास ट्वेल्थ तक का मैथ आपको नेक्सा क्लासेस पे मिल जाएगा, बस आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, मैं आपके लिए ऐसे ही अच्छा सा कंटेंट लाता रहूंगा। Love you students, thank you students.